नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Padtaal Duniya Bhar Ki. आज आपके साथ हम चर्चा करेंगे दो अहम डेवलपमेंट की। इन दोनों विकास क्रम से बहुत कुछ जानने समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम चलेंगे आपके साथ कोलंबिया की तरफ, जहां पर Historic Pact of Columbia, जो वाम गठबंधन बना था, जिसके नेता गुस्तावो पेट्रो हैं, जिन्होंने जीत हासिल की और यह जीत बहुत ऐतिहासिक कई मामलों में है, जिस पर चर्चा हमारी जारी रहेगी। उन्होंने हराया League of Anti Corruption Governors के रोडोल्फो हर्नांडेज को। यह अमेरिका परस्त राजनीति करने वाले शख्स, तकरीबन जिनके बारे में माना जा रहा था कि ये जीत ही जाएंगे, गुस्तावो पेट्रो जीत हासिल नहीं कर पाएंगे, लेकिन उन्होंने ऐतिहासिक जीत हासिल की और इस जीत का श्रेय दिया इंडिजिनस पीपल को, यानी मूल निवासियों को, महिलाओं को, किसानों को और मजदूरों को। और इस ऐतिहासिक जीत में एक ऐसा चेहरा भी शामिल किया जिसकी उपस्थिति कोलंबिया के इतिहास को बिल्कुल दूसरे मुकाम पर ले जाती है। पहली बार वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर फ्रांसिस मार्केज हमारे सामने आई, जो अफ्रीकी मूल की हैं, फेमिनिस्ट हैं। इनका होना क्या अर्थ रखता है, किस तरह से लातिन अमेरिका के अहम पांच छह देशों पर इसकी छाप पड़ेगी, इस पर हम चर्चा करेंगे। इसके साथ ही हम चर्चा करेंगे फ्रांस की, क्योंकि फ्रांस एक अहम देश है। जिस तरह से यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, नेटो पूरा दबाव बनाया हुआ है, ऐसे में फ्रांस में जो चुनाव हुए वह बहुत अहम है। वहां पर जो सेंट्रिस्ट पार्टी है वह पार्लियामेंट में अपनी एब्सोल्यूट मेजोरिटी को खो चुकी है, उसे मिले हैं सिर्फ 244 सीटें और वामपंथ का वामपंथ का जो गठबंधन है न्यूप्स का, उसने बहुत बढ़त हासिल की है। ये जो सारा घटनाक्रम है यह किस तरह से फ्रांस, यूरोप और यूं कहिए कि पूरे इस इलाके को प्रभावित करेगा, उसकी छाप क्या पड़ेगी, इस पर हम सघन चर्चा करेंगे Prabir Purkayastha से। प्रबीर, जिस तरह से लातिन अमेरिका में हम देख रहे हैं, इसके बारे में हमने चर्चा भी की, कोलंबिया जिस तरह से तमाम दबावों के बावजूद हम जानते हैं कि पूरे लातिन अमेरिका में और ख़ास तौर से कोलंबिया पर अमेरिका का कितना तगड़ा दबाव था, पूरी कोशिश थी कि वहाँ पे वाम नेतृत्व की सरकार ना बन पाए, ना जीत पाए, लेकिन अंततः जो जीत हुई है और वह भी ऐतिहासिक जीत है कई मायनों में, ये जो जीत है इसके पीछे की कहानी किस तरह से हम देख सकते हैं और क्या पूरा लातिन अमेरिका और ख़ास तौर से अभी ब्राज़ील एक बहुत अहम देश है, आगे भी बढ़ेगा मामला ये?
देखिए, लैटिन अमेरिका का अगर परिप्रेक्ष्य देखें तो कोलंबिया शायद लैटिन अमेरिका में सबसे नजदीक रहा है अमेरिका का। बड़े देश के नामों में अगर आप लें, छोटे छोटे मुल्कों को मैं छोड़ दे रहा हूं क्योंकि वहां पर तख्ता पलट करना अमेरिका के लिए बहुत आसान था, पर कोलंबिया एक बड़ा मुल्क है, पहला तीसरा नंबर, चौथा नंबर पॉपुलेशन के लिहाज से वो है। तो उस परिप्रेक्ष्य में कोलंबिया का ऐसे ही, ऐसे भी लैटिन अमेरिका में एक भार है, एक वेट है। और उसके बाद क्योंकि यहाँ कभी वामपंथ जीता नहीं है, कभी सरकार में नहीं आया है, तो इसीलिए भी ये एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक घटना है। एक क्योंकि वामपंथ अगर कोलंबिया में आ जाता है तो लैटिन अमेरिका में अमेरिका का जो बोलबाला है वो और भी कमजोर होगा। ये लोगों की आशंका है या आशा है, और खास तौर से अमेरिका का इसका डर है। पर सवाल ये, ये है कि कोलंबिया की जो तीस साल से जो कोशिश चल रही है कि वहां के मिलिट्री शासन से मुक्त किया जाए देश को, और वहां के जो लेफ्टिस्ट गेरिला फोर्सेस था उनके साथ एक शांति की वातावरण बनाई जाए, शांति की मीटिंग्स कई हुई हैं और वो सॉल्व भी हो गया था एक तरह से कि शांति होगी। एक दो ग्रुप्स नहीं थे, पर जो बड़े ग्रुप्स थे वो उस पर शामिल थे और बहुत आशा थी कि शांति शायद वहां पर का, कायम होगा। पर वहां से पहले उरीबे और इसके बाद आइवान डूकू दोनों ने उस शांति का जो संधि था उसको नजरअंदाज करना, उसको बाईपास करना, उसको कमजोर करना, बहुत सारे हथकंडे अपनाए। और यही वजह से पेत्रो जो कि इस प्लेटफॉर्म में आए कि शांति वहां यहाँ पर कायम करना चाहिए, वामपंथ के साथ जो हमारी संधि हुई थी उसको रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसको इज्जत करके जो जो शर्तें थी पूरी करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, गरीब लोग जिसके वजह से बंदूक वहां पर लोग उठाते भी हैं, तो गरीब लोगों की बात सुननी चाहिए और न कि सिर्फ जो एक चंद मुट्ठी भर एलीट कोलंबिया में खास तौर से वहां पर जो एक बहुत नैरो एलीट है उसके हाथ से पावर छीनना और सरकार के जरिए लोगों को नौकरी से और चीजें प्राप्त कराना, ये उसका प्लेटफॉर्म थे था। और ये जो है लगता है कि लैटिन कोलंबिया में एक उसका एक जो, अभी जोर पकड़ा है और कोलंबिया के लिए और लैटिन अमेरिका दोनों के लिए एक बहुत बड़ा ये माइलस्टोन होगा।
एक बहुत अहम और घटनाक्रम जो इस जीत को बहुत मानीखेज बनाता है वह है यहाँ की जो उपराष्ट्रपति जो चुनी गई हैं, जो एक बहुत अहम चेहरे के तौर पर पूरे कैंपेन में भी हमें दिखाई देती रही, अफ्रीका मूल की जिस तरह से मार्केज सामने आई, फ्रांसिस मार्केज, और जीत में भी, जीत के बाद जो भाषण भी दिया गुस्तावो पेट्रो ने, उन्होंने बड़े पैमाने पे जो आगे का संदेश दिया उसमें उन्होंने कहा कि पीस है, रिस्पेक्ट है और डायलॉग है। और जो जीत का जो फोटो हमें इस समय स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा है, शायद कोलंबिया के इतिहास में पहली बार है कि पीपल ऑफ कलर, अफ्रीकी मूल की महिला, और जो बिल्कुल दूसरे ढंग के संघर्षों से आई हुई हैं, बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड इनका रहा है, बहुत ज़मीन से इन्होंने संघर्ष किया है और रेजिस्टेंस का एक बहुत बड़ा चेहरा मार्केज हमारे सामने पेश करती रही पूरे इलाके में।
बिल्कुल सही है, लोग भूल जाते हैं कि अफ्रीका तो बहुत बड़ा शिकार रहा स्लेवरी का, जो हम जानते हैं कि अफ्रीका से स्लेव्स लेके बड़े बेदर्दी से, वो ब्रूटल इतिहास में मैं आज नहीं जाऊंगा, पर उनको ट्रांसफर किया गया था अमेरिकास में, कैरिबियन आइलैंड्स में, और खास तौर से साउथ अमेरिका के एक बहुत बड़ा इतिहास है कि अफ्रीकन जो थे वहाँ पर स्लेव के तौर पे लाए गए थे और वहाँ पर उनकी प्लांटेशन में और दूसरे कामों में लगाया गया था। ये जो इतिहास है लैटिन अमेरिका में खास तस्वीर के रूप में सामने नहीं आता। वहाँ के जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है उनके साथ जो सलूक हुआ है और जो अफ्रीकन मूल के जो लोग वहाँ लाए गए उनके साथ जो सलूक किया गया है उसका चर्चा उस तरह से हमारे सामने तो नहीं है, वहाँ भी उस तरह से सामने नहीं आ रहा था। वहाँ पर एक एलीट, कुछ हद तक उसकी स्पेनिश मूल की एलीट है या पोर्टुगीज मूल की एलीट है, वो वहाँ पर जमीन और उनकी सब संपत्ति जो है वो अपने कब्जे में रखा था। तो वो एक बहुत बड़ा दरार है समाज के अंदर, और यह चीज अभी कोलंबिया में भी सामने आई है, खासतौर से फ्रांसिया की जो मार्केस की जो भूमिका रही है और ख़ास तौर से चुनाव में वाइस प्रेसिडेंट के रूप में जो उनको काफ़ी प्रोजेक्ट किया गया था, ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन का लक्षण भी सिर्फ कोलंबिया में नहीं पूरे लैटिन अमेरिका में एक बहुत बड़ा ये माइलस्टोन है मेरे हिसाब से, बहुत बड़ा एक चेंज का निशान है।
जी, आ, इसके साथ एक जो बहुत अहम सवाल है, क्योंकि छह बहुत जो अहम देश हैं लातिन अमेरिका के, यह पांचवा देश है। छठे देश के बारे में भी बात करनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि वह भी बहुत वाइब्रेंट पॉलिटिकल एनवायरनमेंट पूरे इलाके में पेश करता है ब्राजील। तो क्या ये जो कोलंबिया की जीत है और ब्राजील के जो संकेत मिल रहे हैं, हम एक यहाँ से भविष्यवाणी तो नहीं कर सकते, लेकिन जो संकेत मिल रहे हैं, बोल्सोनारो जिस तरह से लंबे समय से भीषण रूप से अलोकप्रिय हुए हैं, लूला की लोकप्रियता बढ़ रही है, तो क्या यह माना जाए कि यह जो वेव चली है परिवर्तन की, जो पांचवें देश तक पहुंची है कोलंबिया में, यह छठे देश को भी प्रभावित करेगी?
हाँ, ये छह देश की जो हम बात कर रहे हैं सबसे बड़े मुल्क है पॉपुलेशन के तौर पे लैटिन अमेरिका में। और भी मुल्क है जो कि होंडुरास है, हाँ हाँ, वो वामपंथ के ओर झुके हैं।
जो नक्शे पे, हाँ, जो नक्शे पे दिखाई दे रहे हैं जी,
सो ये सिर्फ पांच मुल्क नहीं है, ये छह सबसे बड़े पॉपुलेशन के आधार पे सबसे बड़े मुल्क में पांच अभी वामपंथी रुझान दिखा रहा है। शायद छठा भी जो आप बात कर रहे हैं ब्राजील भी दिखाएगा, क्योंकि बोल्सोनारो काफी अप्रिय हो गया है। अप्रिय हुआ है दो वजह से। एक तो उसकी जो खुद की रवैया रहा है पूरी तरह से अगणतांत्रिक रवैया, वो जनतंत्र को एकदम विफल करके अपना बोलबाला चलाना चाहता है। अमेज़न फॉरेस्ट में बहुत सारे चीजों को लेके काफी विवादास्पद भूमिका रहा है, और उसका बेटा तो खैर बहुत सारे क्रिमिनल चार्जेस भी शायद फेस करेगा या कर रहा है। तो बोल्सोनारो पर्सनली काफी अप्रिय हुआ है, और उसके साथ साथ पैंडेमिक पे जो भूमिका रहा वो ट्रंप की ही दूसरा शक्ल था। ट्रंप जो कहता था वही जोर से कहता था, तो वो पैंडेमिक ब्राजील में जो आघात किया, जितना हानि पहुंचाया, तो उसका भी एक फल बोल्सोनारो को मिलेगा कि वो पॉलिटिकल रूप में वो काफी अप्रिय हो गया है। उसके खिलाफ पा, पा, उनके पार्लियामेंट में भी प्रस्ताव आया था उनको हटाने का, विफल रहा, पर फिर भी अप्रियता का एक प्रतीक तो वो था ही। लूला बहुत ही पॉपुलर थे पिछले बार, अगर लूला चुनाव में लड़ सकते थे तो बोल्सोनारो हार जाता, ये सबका विश्वास है। और इसीलिए जुडिशियरी को इस्तेमाल करके फॉल्स चार्जेस में लूला को कॉन्विक्ट करके जेल में रखने की कोशिश किया था, वो सुप्रीम कोर्ट ने वो उसको नकार दिया है, इसीलिए लूला फिर बाहर है। और क्योंकि उनके साथ ये सलूक हुआ है, मुझे लगता है उनकी लोकप्रियता इस पे और भी बढ़ी है। तो बोल्सोनारो और लूला इस वक्त कोई प्रतिद्वंद उस उस तरह से प्रतिद्वंदिता दिखता नहीं है, काफी पीछे है बोल्सोनारो। पर क्या मिलिट्री कू फिर हो सकता है, क्या अमेरिका कुछ कर सकता है, वो अलग बात है। पर अगर कोलंबिया में नहीं कर पाया, जहां की सबसे ज्यादा शायद संभावना थी, तो यहाँ पर कर पाएगा शायद मुमकिन नहीं है। और आज की तारीख पे अमेरिका राजनीतिक तौर पे लैटिन अमेरिका में काफी कमजोर पड़ गया है। आप देखे हैं रिसेंटली जो उनकी तथाकथित समिट हुआ, कितने प्रेसिडेंट्स वहां पर नहीं आए।
अमेरिकाज नाइन समिट अमेरिकाज।
हाँ, अमेरिका के समिट में वो उनकी कमजोरी खास एकदम पब्लिकली दिखाई पड़ रहा था। और लोगों ने कहा ये कंप्लीटली एक अनप्रिपेयर्ड समिट है, उस पर कोई एजेंडा नहीं है, उसका कोई समझ नहीं है, आप तीन अमेरिकन देशों को नहीं बुलाएंगे और अमेरिका का समिट कहेंगे। और इस पे तो जो प्रतिक्रिया हुआ वो सब देखते हुए अमेरिका का इस वक्त नहीं लगता है कि एक इतना राजनीतिक ताकत है कि यूक्रेन में रशिया के खिलाफ लड़ेगा, चीन के खिलाफ ताइवान को लेके लड़ेगा और यहाँ जाके कू कराएगा ब्राजील में, लैटिन अमेरिका में।
जी।
लगता है कि राजनीतिक तौर पे ये क्षमता इस वक्त अमेरिकी अमेरिका के पास नहीं है।
तो निश्चित तौर पे कोलंबिया के बाद हमारी और सबकी और दुनिया की निगाह बनी रहेगी ब्राज़ील की तरफ। लातिन अमेरिका बहुत अहम के बहुत ही अहम छह देश हैं, सबसे बड़े देश। अब हम चलेंगे, थोड़ा सा चर्चा करेंगे आपके साथ जो फ्रांस में डेवलपमेंट हुआ है। फ्रांस में जिस तरह से जो तस्वीर सामने आई है, जो अभी स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा है, मैक्रोन तो पहले बन चुके हैं राष्ट्रपति के तौर पे, लेकिन उनकी जो पार्टी की स्थिति आई है, जिस तरह से जो चुनौती आई और वहां पर जो वामपंथ ने एक अपनी बड़ी लकीर खींची है, दक्षिणपंथ का वो कैंडिडेट जो सेकंड नंबर पे थे, वह पार्टी अभी तीसरे नंबर पे गई है। वामपंथ को काफ़ी बड़ी जीत मिली है फ्रांस में, जिसके बारे में तमाम लोग जो भविष्यवाणियां कर रहे थे, लेफ्ट को बहुत पीछे रख के सारी चर्चा चल रही थी, लेकिन जो तस्वीर अभी उभर के आई है उसमें दूसरे नंबर पर वामपंथ है। तो इसकी क्या ठोस आर्थिक वजहें हैं या जो यूक्रेन में अभी जो स्टैंड लिया है वह वजह है? क्या कारण आपको लगता है कि फ्रांस में जो वामपंथ को ये बढ़त मिली है, इसकी क्या ठोस वजह है?
पहले तो देखते हैं कि फ्रांस की राजनीतिक जो भारसाम्य है, इक्विलिब्रियम है, वो कैसे है, प्रेसिडेंट का क्या पावर है, पार्लियामेंट के क्या पावर है। तो ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम नहीं है पूरी तरह से जैसे अमेरिका है। यहाँ पर पार्लियामेंट के भी काफी पावर्स है, हालांकि ये पार्लियामेंट्री सिस्टम नहीं है, मतलब कि पार्लियामेंट निर्धारित नहीं करता कौन देश का नेता है। तो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के बीच में एक इक्विलिब्रियम है यहाँ पे। अमेरिका की तरह नहीं है कि प्रेसिडेंट सब कुछ चलाता है, प्राइम मिनिस्टर है ही नहीं। यूके की तरह भी नहीं है जहां पर प्राइम मिनिस्टर देश चलाता है, वो क्वीन तो एक वैसे ही बैठी हुई है वहां पे। तो दोनों के बीच में ये है और इसीलिए दोनों के बीच में क्या भारसाम्य होगा वो देखना पड़ेगा, कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा इस पे। तो प्राइम मिनिस्टर बनने में लगता है कि मैक्रों सफल होंगे, क्योंकि छोटे छोटे दलों को लेके उनको शायद बहुमत मिल जाएगा, पर एक कमजोर प्राइम मिनिस्टर रहेगा और उसको टांग खींचने के लिए वहां पर पार्लियामेंट में काफी संभावना होगी। और ये देखते हुए लग रहा है कि मैक्रॉन की जो क्षमता है प्रेसिडेंट के रूप में वो काफी कमजोर होगा। सवाल ये है कि फ्रांस की यूरोप के अंदर क्या भूमिका रहेगा, इसके लेके काफी बहस है, क्योंकि दगौल के समय पर फ्रांस को लगता था कि वो यूरोप का नेता बन सकता है। उस वक्त वेस्टर्न यूरोप ही था, ईस्टर्न यूरोप तो सोवियत यूनियन के साथ था, तो उनको लगता था कि वेस्टर्न यूरोप का मैं ही नेता हूं। पर धीरे धीरे अमेरिका यूरोपियन यूनियन पे छा गया है और यूक्रेन को युद्ध देखते हुए ये लगता है कि यूरोपियन यूनियन अपना कोई अलग अस्तित्व दिखा नहीं रहा है राजनीतिक तौर पे या आर्थिक तौर पे। जो अमेरिका कह रहा है वही कर रहा है। इस वक्त क्या ये वामपंथी रुझान जो आया है तो इससे क्या फर्क पड़ेगा अंदरूनी परिस्थितियों पे, अंदरूनी सवालों पे, जो काफी विवाद विवाद पैदा किया है, जिसके लेके काफी असंतोष है, काफी संघर्ष है, बड़े स्ट्राइक्स हुए हैं वर्किंग क्लास की, उस पर क्या होगा देखने की बात है। और एक्सटर्नल अफेयर्स में नेटो को लेके क्या रवैया होगा देखने की बात है। अब देख लीजिएगा, जो राइट लेपेन है और मेलेंचियोन है, दोनों ने नेटो के साथ इस तरह से फ्रांस की भविष्य नहीं जोड़ना चाहिए ये कह चुके हैं। तो ये देखते हुए काफी एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन फ्रांस के लिए पैदा होने वाला है। हम देखते रहेंगे कौन कहाँ जाता है, किसकी इक्विलिब्रियम रहता है, कौन टूटता है, क्योंकि लेफ्ट ब्लॉक पहली बार बहुत दिन बाद एक इस तरह से बनी है। प्रेसिडेंट इलेक्शन में अगर होता तो मेलेंचियोन प्रतिद्वंदिता करते मैक्रॉन के साथ प्रेसिडेंट के लिए, लेपेन नहीं करते, पर वो तब इस तरह से लेफ्ट यूनाइट नहीं किए थे। सीखे हैं प्रेसिडेंट की हार के बाद जब लेपेन नंबर टू पे आ गए, उस हार से सीखे हैं। मैक्रॉन सिर्फ चंद पॉइंट टू पॉइंट थ्री परसेंट पीछे थे उनके, तो उनसे सीखे हैं, पर कितने दूर तो ये शिक्षा रहेगी, कहाँ तक ले जाएंगे देखना पड़ेगा।
जी। हम्म। तो फ्रांस में भी निगाह बनी रहेगी, क्योंकि पहली बार है कि मैक्रोन कमजोर होके अपनी संसद में किस तरह से गठबंधन करेंगे वो कुछ समय बाद हमें दिखाई देगा। लेकिन जो बहुत अहम बात मुझे लगती है कि इस समय यह स्पष्ट है कि जो आर्थिक नीतियां हैं उनके खिलाफ जो आंदोलन फ्रांस में भी चला और उसका जो नेतृत्व लेफ्ट ने किया छटनी पर और बाकी सारे जो सोशल सिक्योरिटी हटाने वाली नीतियां जो रही हैं, शायद उसका फायदा वामपंथ को होता दिखाई दिया है फ्रांस में।
बिल्कुल सही है, और यही वजह है भविष्य सिर्फ पार्लियामेंट में नहीं पर फैक्ट्री में, सड़कों में डिसाइड होगा, उसका निर्धारित होगा कहाँ जाएगा फ्रांस। और इस वक्त काफी बड़े स्ट्राइक्स होने वाले हैं इस वजह से कि उनकी पेंशन का वो क्या कहते अवधि कर कम करके नौकरी का अवधि बढ़ाया जा रहा है। तो ये सब लेके काफी असंतोष है और अभी कुछ बड़े स्ट्राइक्स की भी घोषणा हुई है। देखते हैं मैक्रॉन और मेलेंशियन कैसे इन दोनों चीजों को टैकल करें। क्या पार्लियामेंट की मेलेंशियन की एक पोजीशन आने के बाद पार्लियामेंट में उनकी प्रभाव बढ़ेगी और आम जनता के अंदर संघर्ष में इसका प्रभाव दिखाई पड़ेगा, ये हमको ऑब्जर्व करने की जरूरत है, देखने की जरूरत है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, यह जो दो अहम डेवलपमेंट हुए हैं विश्व मानचित्र पर, ग्लोबल मैप में जो दिखाई दे रहा है, जो तब्दीली हो रही है, यह बहुत साफ संकेत दे रही है कि जो बुनियादी मुद्दे हैं वह अगर सही ढंग से उठाए जाएं तो जनता राजनीतिक विकल्प चुनती है और शायद शांति की बात, वार्ता की बात जो कोलंबिया से उठी है वह दुनिया भर में फैलेगी। इस उम्मीद के साथ आपसे लेते हैं विदा। अगली बार फिर मिलेंगे, तब तक देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की। नमस्कार।